बिहार बोर्ड 11th अक्टूबर मासिक परीक्षा का देख सकते हैं, फिजिक्स का Original Question Paper है, वाटर मार्क देख लीजिए, क्लास 11th लिखा हुआ है, बैकग्राउंड में यहाँ देख सकते हैं अक्टूबर भी लिखा हुआ है, बिल्कुल अभी अभी आउट हुआ है, पूरा रट लीजिए, ठीक है ना। हम फटाफट सभी का आंसर बताते हैं, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों, ठीक है ना। देखिए एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेगा, मात्र पच्चीस ऑब्जेक्टिव का आंसर देना है। देखिए आप लोग अगर स्कूल में ही देख रहे हैं वीडियो को तो पूरा एकदम चला के देख लीजिए, मिला लीजिए प्रश्न सेम है या नहीं है, ठीक है ना। पहला प्रश्न करें, यदि किसी पूर्ण गैस का प्रकार गुणांक अल्फा हो तो ताप का परम शून्य होगा, तो इसका राइट आंसर जो होगा इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। दो नंबर का रहा है कि विशिष्ट ऊष्माधारिता का एसआई मात्रक है, तो बिल्कुल दो का राइट आंसर सी हो जाएगा, जे जे बटे के जी, ठीक ना, सी राइट आंसर हो जाएगा दो का। तीन नंबर का है, जब दो वस्तुएं ऊष्मीय संतुलन की स्थिति में रहती है तब वह राशि जो दोनों उभयनिष्ठ रहती है वह है, तो बिल्कुल तीन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, वस्तु का तापमान, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न देख सकते हैं, अक्टूबर का Original Paper है, आप लोग प्रश्न को मिलाते जाइए, छापते जाइए आंसर, ठीक ना। चलिए चार नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि निम्नलिखित द्रव्यों में से किसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता सबसे अधिक है, तो बिल्कुल चार का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, तांबा। पाँच नंबर का है, निम्नलिखित में से कौन जलने का अधिक प्रभाव उत्पन्न करता है, तो इसका आंसर हम नहीं निकाल पाए, चलिए कोई बात नहीं है, आपको पच्चीस गो का उत्तर देना है ना। छः नंबर का रहा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ की नियत मात्रा को सात डिग्री सेल्सियस पर पानी का उतना ही मात्रा में मिला दिया जाए तो मिश्रण का अंतिम तापमान होगा, तो बिल्कुल छः का राइट आंसर ही हो जाएगा जीरो डिग्री सेल्सियस। सात नंबर का एक बर्तन में गर्म पानी सात डिग्री सेल्सियस से पचास डिग्री सेल्सियस तक पाँच मिनट में ठंडा होता है, तो बिल्कुल ठंडा होता है तो पचास डिग्री सेल्सियस से चालीस डिग्री सेल्सियस तक ठंडा होने में लगा समय होगा, तो बिल्कुल सात का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। सात का राइट आंसर क्या होगा, बी होगा, सात का बी होगा, पाँच मिनट से अधिक। आठ नंबर का रहा है कि किसी गैस का आयतन 100 डिग्री सेल्सियस पर एक लीटर है, आ, किस ताप पर आयतन तीन लीटर हो जाएगा जब दाब नियत रहे, तो बिल्कुल आठ का राइट आंसर आपका डी निकल जाएगा, आठ सौ छियालीस डिग्री सेल्सियस, ठीक ना। चलिए नौ नंबर प्रश्न करें, आदर्श गैस तापमापी से मापा गया तापमान, तो इसका भी आंसर हम नहीं निकाल पाए, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दस नंबर प्रश्न का रहा है, देखिए अक्टूबर लिखा हुआ है ना, दस नंबर का ताप की अवधारणा मिलती है, तो इसका भी आंसर हम नहीं निकाल पाए। ग्यारह नंबर का निकाल दे, ग्यारह का एक गैस का मोलर द्रव्यमान एम तथा ताप टी के है, दूसरे गैस का मोलर द्रव्यमान दो एम तथा अणुओं का वर्ण माध्य माध्य मूल पहली की एक बटे चार है, दूसरे गैस का तापमान होगा, तो बिल्कुल ग्यारह का राइट आंसर आपका ग्यारह का डी निकल जाएगा, टी बटे आर, ठीक ना।
बारह नंबर का दी गई हवा के आयतन में सापेक्ष आर्द्रता का मान ताप बढ़ ताप बढ़ने से तो ताप बढ़ने से तो घटता है, ए राइट आंसर हो जाएगा बारह का, ठीक ना। तेरह नंबर का है समान ताप पर स्थिर दो गैसों ए और बी में ए की वर्ग माध्य मूल चाल बी के औसत चाल के बराबर है, इसके अणुओं के द्रव्यमानों का अनुपात होगा, तो बिल्कुल तेरह का राइट आंसर ये हो जाएगा तीन अनुपात आठ पाई, ठीक ना। चौदह का रहा है कि चौदह का आंसर भी नहीं निकाल पाए, चलिए कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए। चलिए पंद्रह का रहा है कि जल तो तुल्यांक है, तो पंद्रह का आपका डी निकलेगा आंतरिक ऊर्जा, ठीक ना। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे भी आपको मिलेगा पेपर, ठीक ना। उसके बाद सोलह नंबर करा उष्मा का यांत्रिक तुल्यांक, तो इसका राइट आंसर सोलह का आपका बिल्कुल सोलह का डी हो जाएगा, इनमें से सभी सत्रह का रहा है। कैलोरीमिति का सिद्धांत जिस नियम पर आधारित है वह है, तो सत्रह का बिल्कुल ए राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। उसके बाद देखिए सत्रह हो गया, अठारह का रहा बर्फ के एक टुकड़ा एक टुकड़ा विशिष्ट ऊष्माधारिता जीरो पॉइंट पचास कैल्शियम तापमान है, तो, तो इसका राइट आंसर जो है ना अठारह का आपका डी निकल जाएगा, डी अस्सी केल, ठीक ना, डी निकलेगा राइट आंसर याद रखिएगा अठारह का। उन्नीस नंबर का निम्नलिखित में किसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता सबसे कम होती है, तो बिल्कुल उन्नीस का ए राइट आंसर हो जाएगा तांबा। बीस का डिग्री सेल जीरो डिग्री सेल्सियस पर बीस ग्राम बर्फ को दस डिग्री सेल्सियस के पर के चालीस ग्राम पानी में मिलाया गया परिणामी तापमान होगा, तो बिल्कुल बीस का राइट आंसर ये हो जाएगा जीरो डिग्री सेल्सियस। इक्कीस नंबर का न्यूटन का शीतलन शीतलन नियम निम्नलिखित में किसकी विशेष स्थिति है, तो इक्कीस का राइट आंसर ये हो जाएगा स्टीफेन का नियम, ठीक ना। उसके बाद बाईस नंबर का है कि निम्नलिखित में कौन संबंधी सही है, तो बाईस का ए राइट आंसर हो जाएगा आपका। उसके बाद तेईस नंबर देखिए अक्टूबर का पेपर है, तेईस का रहा है कि ऊष्मा गति की प्रथम नियम में संरक्षित रहता है, तो बिल्कुल तेईस का राइट आंसर तेईस का आपका बी हो जाएगा ऊर्जा। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चौबीस का रहा हाइड्रोजन गैस की मोलर ऊष्माधारिता का मान, हीलियम गैस की मोलर ऊष्माधारिता का मान, तो बिल्कुल चौबीस का राइट आंसर ये हो जाएगा के समान होता है। पच्चीस का राइट गैस के रुद्धोष्म परिवर्तन के लिए ताप और आयतन में संबंध होता है, तो पच्चीस का जो राइट आंसर होगा, पच्चीस का ऑप्शन छिप गया लेकिन ए ऑप्शन होगा, ठीक ना, पच्चीस का ए होगा। छब्बीस का राय नियत दाब पर सत्ताईस डिग्री सेल्सियस ताप की आ, किसी आदर्श गैस के आयतन को दोगुना करने पर आवश्यकता तापमान होगा, तो बिल्कुल छब्बीस का सी राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। उसके बाद सत्ताईस का राय कि एक आदर्श एक आदर्श इंजन तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस और दो सौ सत्तर तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस और सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के बीच कार्य करता है, तो इंजन की क्षमता है, तो सत्ताईस का डी राइट आंसर हो जाएगा पचास प्रतिशत।
उसके बाद अट्ठाईस नंबर का है सूर्य से उष्मा हमें प्राप्त होती है, तो अट्ठाईस का सी हो जाएगा विकिरण विधि से। उसके बाद उनतीस का रहा है कि किसी धातु का उष्मा चालकता गुना गुणांक निर्भर करता है, तो उनतीस का डी राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तीस का रहा प्लेट प्लोक नियतांक का मान होता है, तो तीस का सी राइट आंसर हो जाएगा, छः दशमलव छः दो गुना दस पर माइनस चौंतीस जे एस। अब चलिए हम आपको पीडीएफ डाउनलोड करने बताते हैं, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों। गूगल खोल लेना है, गूगल में सर्च करना है आपको SK knowledgeclass, SKKnowledgeclass लिख के आपको सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर वेबसाइट है SKKnowledgeclass dot com, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करिएगा नेक्स्ट पेज खुलेगा, आपको ऊपर स्क्रॉल करना है। यहाँ आपको आंसर की वाला टैब दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा ओपन का टैब खुलेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए eleventh October monthly exam original question paper, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ देखिए आपको फिजिक्स का मिल जाएगा और केमिस्ट्री का भी ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आके डाउनलोड कर लीजिए।